Hello students, good evening to all of you. आप सभी का the bio and junctions पर मैं आमिर सिद्दीकी हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। कैसे हैं दोस्तों आप लोग? उम्मीद हूं कि अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और आप लोगों की पढ़ाई लिखाई का कार्य बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। किसी तरीके की समस्या का सामना नहीं करना पड़ रहा होगा। आप सभी लोगों का रिवीजन का कार्य भी बेहतरीन तरीके से चल रहा होगा। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, हमने आपसे कहा था ईएमआरएस एग्जामिनेशन को देखते हुए, बिहार पीजीटी के एग्जामिनेशन को देखते हुए आज हमने आपके सामने पांच टॉपिक का ASSERTION_REASON का वो क्वेश्चन लाए हैं जो आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हैं। इस तरीके से ASSERTION_REASON का जो आज आप फाइनल रिकैप देखेंगे, लगभग पांच टॉपिक से ये संबंधित होंगे और कल हम सभी लोग लगभग दस टॉपिक से संबंधित ASSERTION_REASON के प्रश्नों को देख लेंगे, जो कि हमारे एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट हैं और उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोग इन प्रश्नों के माध्यम से अपनी तैयारी में एक बेहतर मुकाम तक पहुंचने में सफल होंगे। दोस्तों, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि आप में से जितने लोगों ने ईएमआरएस बिहार पीजीटी का फॉर्म फिलअप किया है, वो सभी लोग अपनी प्रिपरेशन बेहतर तरीके से कर रहे हैं और अपना एनालिसिस भी अपने पॉइंट ऑफ व्यू से अपनी कॉपीज के माध्यम से रिवीजन का कार्य जरूर कर रहे हैं। आज हम सभी लोग इस श्रृंखला में देखने वाले हैं ASSERTION_REASON से संबंधित प्रश्न। पांच टॉपिक इसमें इंक्लूडेड हैं। इसमें पांच टॉपिक के प्रश्नों को आप सभी लोग देखेंगे, जिसमें आप बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के प्रश्न देखेंगे, इसमें जिसमें आप देखने वाले हैं बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन के, आप देखने वाले हैं इसमें बायोमोलिक्यूल्स के, आप देखने वाले हैं इसमें एनिमल किंगडम के, आप देखने वाले हैं प्लांट किंगडम के, आप देखने वाले हैं सेल डिवीजन के। ये कुछ टॉपिक्स हैं, पांच टॉपिक हैं जिसमें आज आप सभी लोग ASSERTION_REASON का प्रश्न देखेंगे और कल ऐसे ही दस टॉपिक होगा जिसमें आप सभी लोग ASSERTION_REASON के प्रश्न को देखेंगे। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, आपकी अपनी संस्था the bio and civil junctions में TGT, PGT, LT biology खास करके 2024 के एग्जामिनेशन को टारगेट करके ये बैच लास्ट वीक शुरू किया गया है। आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं और अभी तक इस बैच से नहीं जुड़ पाए हैं, सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। और आप में से जिन लोगों ने आज एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा किया है, वो सभी लोग कल दस बज के पांच मिनट पर आपकी क्लास होगी, जिसमें हम सभी लोग नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म के बारे में पढ़ेंगे। नाइट्रोजन मेटाबॉलिज्म इंपॉर्टेंट टॉपिक है आपका बॉटनी सेक्शन का। और इवनिंग में 6:50 पर हम सभी लोग ब्लड और ब्लड सर्कुलेशन के बारे में पढ़ रहे हैं। आज मॉर्निंग की क्लास में हम सभी लोगों ने सैटरडे को जो प्रैक्टिस सेट दिया गया था, जो प्रैक्टिस सेट दिया गया था उसमें से हम सभी लोगों ने ब्लड एंड ब्लड सर्कुलेशन के 30 क्वेश्चन सॉल्व किए थे और वो 30 क्वेश्चंस आपके एग्जामिनेशन के पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है। मंडे टू फ्राइडे आपकी क्लास होती है, सैटरडे को आपका प्रैक्टिस सेशन होता है। तो आप सभी लोग, जो लोग अभी तक किसी कारणवश एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा नहीं कर पाए हैं, वो सभी लोग यथाशीघ्र एग्जामिनेशन के प्रिपरेशन के लिए बैच से जुड़ें और अपनी प्रक्रिया को शुरू करें। दोस्तों, आप सभी लोगों ने आज जब सुबह सो के उठे होंगे तो आपको पता चला होगा कि लगभग बासठ हजार वैकेंसी अनाउंस होने वाली है यूपी पुलिस की। और इसी तरीके से जो आपको इंफॉर्मेशन आपके कान में गई, वो इंफॉर्मेशन आपको जगाती है कि आप लोग भी जागिए, किसी भी दिन डेट आपके सामने अनाउंस हो सकती है और आप सो के उठेंगे या सोए नहीं रहेंगे, आपके पास इंफॉर्मेशन आएगी कि आपकी एग्जाम की डेट ये है और आपको उस एग्जामिनेशन के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी को वाइंड अप करना होगा, वो समय चाहे जितना हो। इस बात से आप सभी को सीख ले लेना चाहिए और सभी लोगों को कंटिन्यू हो जाना चाहिए पूरी ताकत के साथ कि हम भी अपना रिवीजन तेजी से बढ़ा दें, क्योंकि एग्जाम की डेट अनाउंस होने में कोई मतलब आप सोच ही नहीं सकते एग्जाम हो कब सकता है। तो आप सभी लोग बेहतरीन तरीके से अपनी प्रिपरेशन करते रहें, अदरवाइज ये ना हो कि एक महीने बाद एग्जाम की डेट हो और आप उसी में परेशान हो जाएं। तो आप सभी लोग अपनी प्रिपरेशन को बेहतर तरीके से बेहतरीन मोड में लेकर जाइए। और आप सभी लोग जानते हैं बेहतरीन तरीके से कि जिसका भी 105 प्लस क्वेश्चन सही होगा उन्हीं का सिलेक्शन होना है। तो आपकी मेहनत सीट पर नहीं होनी चाहिए, आपकी मेहनत 105 प्लस पर होनी चाहिए। जो लोग टीजीटी पीजीटी खास करके उत्तर प्रदेश के लिए तैयारी कर रहे हैं, जो और दूसरे एग्जाम से कोई मतलब नहीं रखते, उनको अपना पूरा फोकस करना चाहिए, पूरी एनर्जी के साथ लगे रहना चाहिए। और उम्मीद करते हैं जो लोग ईएमआरएस दे रहे हैं, बिहार पीजीटी दे रहे हैं, वो सभी लोग तैयार हैं। और जो लोग 2024-25 में एग्जाम देना चाहते हैं वो हमारे बैच से जुड़ सकते हैं। आपको हमने बताया है कि ये मॉक टेस्ट है जो आपके टीजीटी, पीजीटी सभी एग्जामिनेशन के लिए इंपॉर्टेंट है। मतलब जो आप में से महारथी लोग हैं जिनको लगता है कि मेरी बायोलॉजी तैयार हो गई है, वो चाहें तो इस मॉक टेस्ट से जुड़े और मॉक टेस्ट दें। जब मॉक टेस्ट आप अपने आप से मोबाइल ऑन करके लिमिटेड समय में देंगे तो आपको पता चलेगा कि 70 में से आप कहां स्टैंड कर रहे हैं। अगर आप 70 में से 50 प्लस स्टैंड कर रहे हैं तो आप समझ जाइएगा अच्छी पोजीशन पर हैं। अदरवाइज फर्स्ट टाइम जब आप टेस्ट देंगे तो वादा है कि 42 तक पहुंचने में पसीने आ जाएंगे, क्योंकि एनसीईआरटी बेस्ड प्रश्न है और सारे प्रश्न इंपॉर्टेंट हैं और पूरी बायोलॉजी सेक्शन को कवर करते हैं। तो आप में से जिनकी तैयारी बेहतर है वो चाहें तो हर रोज अपने घर पर रहकर एक मॉक टेस्ट दे सकते हैं और अपने आप से अपने नंबर को चेक कर सकते हैं कि बायोलॉजी में आपकी कितनी प्रिपरेशन है। उसी के अकॉर्डिंग अपने टीजीटी, पीजीटी, एलटी को फोकस कर सकते हैं। इसकी मिनिमम फीस है 518 रुपए। ये सभी के पहुंच में है। अगर आप इससे नहीं जुड़ पा रहे हैं तो समझ जाइए कि फीस का मुद्दा कोई आपका होता ही नहीं है। तो आप में से जो लोग इंटरेस्टेड हैं जुड़ने के लिए व्हाट्सएप करें और मॉक टेस्ट से जुड़ें। पहला क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर और उम्मीद करता हूं कि लगभग सभी लोग पहले क्वेश्चन को पढ़ेंगे और उसके बाद बेहतरीन तरीके से आंसर करेंगे। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, जी बताने की कोशिश करिएगा। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, जी सभी लोग आंसर करने की कोशिश करिएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा। पहला प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर, जी बताने की कोशिश करिएगा। Capsule of bacterial cell is rigid and made up of murein. पहला प्रश्न है आपके सामने कि असर्शन में लिखा है कि capsule of bacterial cell is rigid and made of murein. और ये म्यूरिन क्या होता है? म्यूरिन का दूसरा नाम होता है पेप्टाइडोग्लाइकॉन। क्या नाम होता है? पेप्टाइडोग्लाइकॉन। दूसरा आपके सामने लिखा है capsule protects the bacteria from pathogen and desiccation. ये बैक्टीरिया को पैथोजन और डेसिकेशन से बचाता है। उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा कि दोनों सही है। आप सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा दोनों सही है। जी आप में से लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा दोनों सही है। इसमें आपकी कोई गलती नहीं है, नो, आपकी कोई मिस्टेक है ही नहीं है दोस्तों। आपसे तो ये मिस्टेक हो ही नहीं सकती। क्यों? क्योंकि आप सभी लोग जो है कैप्सूल को और सेल वॉल को एक ही समझते हो।
आप लोग जो है कैप्सूल को, जो बैक्टीरिया का कैप्सूल होता है, सबसे आउटर कवरिंग कैप्सूल को और सेल इन्वेलप को, इन दोनों को एक ही समझते हो आप, उसमें आपकी कोई गलती ही नहीं है। सेल इन्वेलप में बात होती है सेल मेम्ब्रेन की और इसी में बात होती है सेल वॉल की। और आप पढ़े हो कि सेल वॉल जो होती है वो पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है। आप ये पढ़े हो कि जो सेल वॉल होती है वो पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है, इसी को म्यूरिन कहते हैं, इसी को म्यूरिन कहते हैं। अब आप इतने अच्छे हो कि आप सेल वॉल पढ़ लिए हो। अब जब आप सेल वॉल पढ़ लिए हो कि पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है तो क्या फर्क पड़ता है, कैप्सूल लिखे चाहे सेल वॉल लिखे चाहे सेल मेम्ब्रेन लिखे, नो मैटर। आपको इतना समझने की क्यों जरूरत है? नहीं समझेंगे आप, क्योंकि कैप्सूल जो होता है ये ऊपर कवरिंग होता है, सबसे ऊपर स्लाइम स्ट्रक्चर होता है, जो क्या कहलाता है, ये बैक्टीरिया है, ये इसकी सेल वॉल है। सेल वॉल के ऊपर जो है सेल मेम्ब्रेन होती है। क्या होती है? सेल मेम्ब्रेन होती है। सेल मेम्ब्रेन जी, सबसे अंदर क्या होती है? सेल मेम्ब्रेन, उसके ऊपर ये सेल वॉल। ये सेल मेम्ब्रेन का मॉडिफिकेशन होता है जो मीजोसोम्स बनता है, लाइक this. ये मॉडिफिकेशन होता है like this. This is cell membrane, this is cell wall. अब इसके ऊपर, अब इसके ऊपर जो संरचना होती है, अब इसके ऊपर जो संरचना होती है उसे कैप्सूल बोलते हैं। इसके ऊपर जो संरचना होती है उसे क्या बोलते हैं? उसे कैप्सूल बोलते हैं। आपसे कह दिया कैप्सूल जो होता है वो किसका बना होता है? वो म्यूरिन का बना होता है। अब आप समझ जाएंगे ना, लेकिन होश में आइए, ये कैप्सूल है और ये कैप्सूल किसका बना है? ये कैप्सूल बना होता है, याद रखिएगा, लिपोपॉलीसैकेराइड का, लिपोपॉलीसैकेराइड का। ये लिपोपॉलीसैकेराइड का और लिपोप्रोटीन का बना होता है। ये लिपोपॉलीसैकेराइड का और लिपोप्रोटीन का बना होता है। और ये दोनों बाद में चल करके क्या बनाते हैं? स्लाइम लेयर बनाते हैं। क्या बनाते हैं? स्लाइम लेयर बनाते हैं। ये स्लाइम लेयर बन जाता है और ये स्लाइम लेयर और कैप्सूल ये दोनों मिक्स हो जाते हैं और मिक्स होकर के ग्लाइकोकैलिक्स बनाते हैं। ये जो ग्लाइकोकैलिक्स है ये सेल वॉल का हिस्सा नहीं है। This is the structure of capsule. ये कैप्सूल का स्ट्रक्चर है। ये दोनों मिक्स होकर के क्या बनाते हैं? स्लाइम वॉल, स्लाइम लेयर और कैप्सूल मिलकर के ग्लाइकोकैलिक्स बनाते हैं। तो आपसे क्वेश्चन में पूछा गया था, इसीलिए तो क्वेश्चन पूछा गया था कि आपकी सारी आबादी का क्वेश्चन गलत हो जाए। पूछा है capsule of bacterial cell. Bacterial cell का जो कैप्सूल होता है वो रिजिड होता है और मेड ऑफ म्यूरिन। आप कहेंगे महा गलत, जो सेल वॉल होती है वो म्यूरिन की बनी होती है।
दूसरा कह रहे हैं capsule protect the bacterium from pathogen, बिल्कुल सही है। कैप्सूल जो है बैक्टीरिया को पैथोजन से और डेसिकेशन से बचाता है। इस हिसाब से आपका आंसर क्या हो जाएगा? असर्शन इज इनकरेक्ट और रीजन इज करेक्ट। अब जब कोई आपसे बताता है तो आप कहते हैं नहीं गलत बता रहा है। जी उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Tell me fast, clear to all are not? बताइएगा सभी लोगों का क्लियर या नहीं? तो पहला क्वेश्चन आपका रॉन्ग। नेक्स्ट पर आते हैं, दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बताइएगा फास्ट। जी दूसरा क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। मोनेरा इंक्लूड्स, असर्शन में कह रहा है कि Monera includes all prokaryotes, Monera में सभी प्रोकैरियोट्स आते हैं, सही है, मोनेरा में सभी प्रोकैरियोट्स आते हैं। Nuclei of monerans are not organised with nuclear membrane, nucleoplasm, chromatic fibres and nucleus. कह रहे हैं कि असर्शन में कह रहे हैं कि मोनेरा जो होते हैं वो सभी प्रोकैरियोट्स में आते हैं, बिल्कुल सही बात है। और क्योंकि जो इनके न्यूक्लियाई होते हैं मोनेरा के, ये ऑर्गेनाइज नहीं होते, इसमें न्यूक्लियर मेम्ब्रेन नहीं होता, इसमें न्यूक्लियोप्लाज्म नहीं होता, क्रोमेटिक फाइबर्स नहीं होते, न्यूक्लियस नहीं होता, ये ऑर्गेनाइज नहीं होते। तो आपको लग रहा है बिल्कुल सही बात है। और आप में से सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा A is the right answer. लगभग आप में से सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा A is the right answer. उम्मीद करते हैं सभी लोगों की यहां तक की बातें क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर थ्री आपकी स्क्रीन पर, उम्मीद करते हैं करेक्ट आंसर आएगा। In bacteria the chromosome is irregularly fold. कह रहे हैं कि बैक्टीरिया में क्या होता है, बैक्टीरिया में क्रोमोसोम्स इररेगुलरली फोल्ड हो जाते हैं। In bacteria the chromosomes is regularly folded into compact mass, the nucleoid are gonophore of definite form. आप बताएंगे बिल्कुल सही है। In bacteria there is no organised nucleus. Bacteria में कोई भी ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता। एक बार इसको पढ़ करके देखिए क्योंकि से जुड़ रहा है।
जी सोचिए, दोनों सही है, दोनों तो सही है, नो डाउट, लेकिन एक बार इसको देखिए, because से जुड़ रहा है। In bacteria the chromosomes is irregularly folded into compact mass, the nucleoid are gonophore of definite form because in bacteria there is no organised nucleus, क्योंकि बैक्टीरिया में कोई भी ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता। उम्मीद करते हैं सभी लोग कह रहे हैं कि जुड़ रहा है। श्रद्धा मिश्रा जी नहीं जुड़ रहा है, कह रहे हैं कि बैक्टीरिया में जो क्रोमोसोम्स होते हैं वो इरेगुलरली फोल्ड होते हैं और कॉम्पैक्ट मास बनाते हैं जिसे न्यूक्लियोइड कहते हैं, या इसी को जीनोफोर कहा जाता है। न्यूक्लियोइड का दूसरा नाम जीनोफोर है, याद रखिएगा। कह रहे हैं ऐसा क्यों होता है? क्योंकि इसमें नो ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस, इसमें कोई ऑर्गेनाइज्ड न्यूक्लियस नहीं होता, इसलिए ऐसा है। तो आप बताएँगे सर क्यों किसे जुड़ रहा है, इसलिए इसका आंसर हो जाएगा A. A is the right answer. Eukaryotic cell, काफी अच्छा क्वेश्चन है, देखिए। Eukaryotic cell have more DNA than prokaryotic cell. आप बताएँगे बिल्कुल सही है कि यूकैरियोटिक सेल में ज्यादा डीएनए होता है देन प्रोकैरियोट। प्रोकैरियोटिक सेल की तुलना में ज्यादा डीएनए होता है, ये बात सही है। Eukaryotes are more complex than prokaryotes genetically, क्योंकि यूकैरियोट्स जो होते हैं वो मोर कॉम्प्लेक्स होते हैं। आप बताएँगे ये भी बात सही है, मतलब यूकैरियोट में ज्यादा डीएनए होता है प्रोकैरियोट से। क्यों? क्योंकि जो यूकैरियोट होते हैं वो ज्यादा कॉम्प्लेक्स होते हैं इन कंपैरिजन टू प्रोकैरियोट, इसीलिए ज्यादा होते हैं। तो आपका आंसर आएगा both A and both assertion and reason are correct. तो आप इस सिचुएशन में बताएँगे both assertion and reason are correct. जी उम्मीद करते हैं सभी लोगों को समझ में आया होगा। तो इसका क्या हो जाएगा, both assertion and reason are correct and reason is the correct explanation of assertion. Next question है क्वेश्चन नंबर फिफ्थ आपकी स्क्रीन पर। असर्शन में लिखा है, काफी अच्छा क्वेश्चन है। असर्शन में लिखा है जी, असर्शन में लिखा है cyanobacteria are gram positive photosynthetic prokaryote. Cyanobacteria जो होते हैं ये ग्राम पॉजिटिव फोटोसिंथेटिक प्रोकैरियोट होते हैं, ये तो बात सही है।
साइनोबैक्टीरिया के बारे में कहा जाता है, जब हम इसको एक डिटेल बुक के बुक को फॉलो करते हैं तो उस डिटेल बुक में फॉलो होने में मिलता है कि साइनोबैक्टीरिया को ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया भी समझा जाता है। लेकिन जब इसका ग्रेट एक्सप्लेनेशन देखने को मिला तो इसमें यह पाया गया कि जो ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया होते हैं उनकी बैक्टीरियल वॉल, सेल वॉल जो पेप्टाइडोग्लाइकॉन की बनी होती है वो थिन होती है, लेकिन in comparison to gram negative bacteria इनकी सेल वॉल थिक होती है, इसीलिए इनको ग्राम पॉजिटिव में रख सकते हैं। नो डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए। वैसे आप डायरेक्टली आप देखेंगे तो आपको कई जगह देखने को मिलेगा कि ये ग्राम निगेटिव होते हैं, लेकिन याद रखिए एक्सप्लेनेशन में जब आप जाएँगे, जब थोड़ी सी जद्दोजहद करेंगे तो आपको इसका एनालिसिस मिलेगा कि ये ग्राम निगेटिव बैक्टीरिया की सेल वॉल जो होती है वो थिन होती है, लेकिन जो साइनोबैक्टीरिया होते हैं in comparison to gram negative that cell wall is thick, इसीलिए इसको ग्राम पॉजिटिव में रखा जा रहा है। आपके एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इस क्वेश्चन को समझिएगा कि ये सही है। Cyanobacteria are one of the earliest colony of the barren areas. Cyanobacteria जो थे ये पहले थे जो बैरन एरियाज में कॉलोनीज का फॉर्मेशन किए। कॉलोनी का फॉर्मेशन करने वाला कौन था? कॉलोनी का फॉर्मेशन करने वाला साइनोबैक्टीरिया था। ऐसे उगने वाला कौन था? वो लाइकेन था। दोनों में फर्क है और उस फर्क को समझना है जी। इस हिसाब से आप सभी लोग बताएँगे कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये दोनों सही हैं। कि इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? ये दोनों सही हैं जी। दोनों में फर्क है। आपको लगा होगा रीजन इनकरेक्ट है क्योंकि आपको याद आया कि बैरन एरियाज में लाइकेन ग्रो करता है, लेकिन यहां कह रहा है कि कॉलोनी में ग्रो करने वाला पहला कौन है? जो कॉलोनी में ग्रो किया था वो पहला कौन है? जब आपको कॉलोना, कॉलोनी में पूछा जाएगा तो आप सभी का आंसर आएगा साइनोबैक्टीरिया थे। इस हिसाब से इसका बी आंसर सही है। आपके सोचने से नहीं होता, डिफरेंस है। यहां कॉलो, कॉलोनाइजर पूछा है, कॉलोनी बनाने वाला, लाइकेन कॉलोनी नहीं बनाता है जी। तो इस हिसाब से इसका ASSERTION_REASON और रीजन दोनों करेक्ट जी। Clear? Next question, question number six आपके स्क्रीन पर। ये अच्छा सा क्वेश्चन है, आप लोग आंसर करें, फिर इसका एक्सप्लेनेशन देखते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स, ASSERTION में लिखा है थर्मो एसिडोफिलस या thermo acidophiles, thermo acidophiles are chemosynthetic. ये कीमोसिंथेटिक होते हैं।
कीमोसिंथेटिक मतलब ये केमिकल से अपना फूड लेते हैं। They obtain energy for food synthesis from oxidising sulphur. ये केमिकल से अपनी एनर्जी लेते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको समझ में आया होगा कि ये भी सही है, ये भी सही है, और ये इसका एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है, ये इसका एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। और उम्मीद करते हैं कि सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि इसका एक्सप्लेनेशन जी, इसका एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा। धर्मेंद्र कुमार जी, जी आपका आंसर बी आ रहा है, कैसे पॉसिबल है दोस्त? आपका आंसर कैसे बी आ रहा है, टेल मी। और सभी लोगों का आंसर ए आ रहा है, आपका आंसर बी क्यों आ रहा है? यहां पर यह कह रहा है, ऐसे अपने आप से सोचिए, थर्मो एसिडोफाइल्स जो होते हैं वो कीमोसिंथेटिक होते हैं, क्योंकि वो अपनी एनर्जी फॉर फूड सिंथेसिस कहां से लेते हैं? केमिकल से लेते हैं, इसलिए क्योंकि से जोड़िए तो आपको सही आंसर मिल जाएगा कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा ए सही। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवन पढ़िए और आंसर करिए। क्वेश्चन नंबर सेवन आपकी स्क्रीन पर, और उम्मीद करते हैं बेहतरीन तरीके से आंसर आएगा। असर्शन में लिखा हुआ है कि angiosperms lack flagellated male gametes, बिल्कुल सही बात है, एंजियोस्पर्म में कोई फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट नहीं होते क्योंकि इनमें फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की आवश्यकता नहीं होती है। इसमें फर्टिलाइजेशन के लिए वाटर की आवश्यकता नहीं होती है, इसलिए इसमें फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट नहीं होते। Sperms are not dependent on water for fertilization. और आपको याद है कि इसमें जो स्पर्म्स हैं वो वाटर पर डिपेंडेंट नहीं है फर्टिलाइजेशन के लिए। जब ऐसी बात है तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा जी? यहां पे कह रहे हैं कि angiosperms lack flagellated male gamete. Angiosperm में एंजियोस्पर्म में फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट अनुपस्थित होता है क्योंकि sperms are not dependent on water for fertilization, क्योंकि स्पर्म जो होते हैं वो वाटर पर डिपेंडेंट नहीं होते फर्टिलाइजेशन के लिए जी। तो ये भी सही है और ये भी सही है, दोनों सही है और दोनों के अकॉर्डिंग एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है जी, दोनों के अकॉर्डिंग एक्सप्लेनेशन भी हो रहा है कि इसमें लैक होते हैं, फ्लैजिलेटेड गैमीट नहीं होते जी।
जी, angiosperms lack flagellated male gametes. Angiosperm में फ्लैजिलेटेड मेल गैमीट्स नहीं होते क्योंकि sperms are not dependent on water for fertilization, क्योंकि ये स्पर्म्स जो होते हैं वो फर्टिलाइजेशन पर डिपेंडेंट नहीं होते। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा ए। और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा, A is the right answer. Ji done. Next question पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 8 आपकी स्क्रीन पर। The seeds of gymnosperms are naked. Gymnosperm के जो सीड होते हैं वो नेकेड होते हैं। Seed of gymnosperms are naked. The seeds of gymnosperms are naked. Reason में लिखा है seed consist of 3 generation one within the other. 3 generation one within the other. तो ये बात तो पता है कि जिम्नोस्पर्म का सीड जो होता है नेकेड होता है, सही है। और इसका जो सीड होता है वो 3 जनरेशन को फॉलो करता है। कितनी जनरेशन को? 3 जनरेशन को फॉलो करता है। एक जनरेशन का नाम है, पहली जनरेशन का नाम है पेरेंटल जनरेशन, जिसे हम लोग बोलते हैं पेरेंटल स्पोरोफाइट। एक जनरेशन है जिसे पेरेंटल स्पोरोफाइट कहते हैं, ये टू एन होता है। दूसरा होता है जिसे हम लोग फीमेल गैमेटोफाइट कहते हैं, जिसे हम लोग फीमेल गैमेटोफाइट कहते हैं, ये एन होता है। इसमें हम लोग बात करते हैं इंडोस्पर्म की, इसमें इंडोस्पर्म की बात करते हैं। और तीसरा होता है आपका, तीसरी जनरेशन होती है फ्यूचर स्पोरोफिटिक जनरेशन, तीसरी होती है फ्यूचर स्पोरोफिटिक जनरेशन। ये 3 जनरेशन इसमें होती है। इसका मतलब ये दूसरा वाला भी करेक्ट, इसका मतलब ये दूसरा भी करेक्ट है क्योंकि इसमें 3 जनरेशन देखने को मिलती है। एक पेरेंटल स्पोरोफिटिक जनरेशन होती है, एक फीमेल गैमेटोफिटिक जिसमें इंडोस्पर्म का फॉर्मेशन होता है जो कि हैप्लॉइड होती है, और एक तीसरी फ्यूचर स्पोरोफिटिक जनरेशन होती है। तो जो ये 3 जनरेशन की बात लिखी है ये भी बात सही है। इस आधार पर आप कह सकते हैं कि जो दोनों हैं कथन सही है। इस हिसाब से आपका बी आंसर करेक्ट हो जाएगा। एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है लेकिन दोनों करेक्ट जी, इसका सबका करेक्ट आंसर आना चाहिए, दोनों करेक्ट है। एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है लेकिन दोनों करेक्ट है। आप सभी लोगों का आंसर आना चाहिए सर, दोनों करेक्ट है। और उम्मीद करते हैं आप सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा, दोनों सही है। जी क्लियर टू ऑल, उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर।
असर्शन में एक क्वेश्चन है, pyrenoids are utilised during starvation. जो पायरिनोइड्स होते हैं वो यूटिलाइज होते हैं कब? स्टार्वेशन के समय। Pyrenoids are utilised during starvation, एकदम सही है। Pyrenoids are proteinaceous bodies. Pyrenoids जो होते हैं ये प्रोटीनीसियस बॉडीज होते हैं। पायरिनोइड्स किसके बने होते हैं जी? पायरिनोइड्स आर प्रोटीनीसियस बॉडीज। जब आपसे पायरिनोइड्स पूछा जाता है तो पायरिनोइड्स का मतलब आप क्या समझते हैं, बताने की कोशिश करिएगा। अगर आपसे कहा जाए पायरिनोइड्स क्या होते हैं तो आप सबका करेक्ट आंसर आना चाहिए और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा जी। ये पायरिनोइड्स कहां पाए जाते हैं तो आप बताएंगे जी ये पायरिनोइड्स पाए जाते हैं आपके क्लोरोप्लास्ट में। कहां पाए जाते हैं? क्लोरोप्लास्ट में पाए जाते हैं। और ये प्रोटीन्स के बने होते हैं, इन्हें प्रोटीनीसियस बॉडी कहते हैं। सराउंडेड बाय स्टार्च, ये स्टार्च से सराउंडेड होते हैं। ये प्रोटीन के बने होते हैं, स्टार्च से सराउंडेड होते हैं, मतलब ये भी सही। इस हिसाब से आपसे पूछा जाए कि आपका इसमें आंसर क्या होगा, pyrenoids are utilised during starvation because pyrenoids are proteinaceous bodies. अगर आप इसको जोड़ के देखिए, देखिए सही आ रहा है कि पायरेनोइड्स जो होते हैं ये स्टार्वेशन के समय यूटिलाइज होते हैं क्योंकि इसमें प्रोटीन पाया जाता है। देखिए जोड़ने पर सही आ रहा है जी, और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का सही आंसर आ रहा है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए या इसका आंसर हो जाएगा बी। क्या होना चाहिए भाई? तेजी से चिल्ला के बोलिए क्या होना चाहिए? कुछ भी हो जाए आंसर ए होना चाहिए जी। आवाज सुनाई दी आप लोगों की, आपने तेजी से चिल्लाया। उपासना चौहान जी, नेहा तिवारी जी, सुमित्रा मुर्मू जी, नेहा शर्मा जी, राजीव कुमार जी, साक्षी भारती जी, कुमकुम दुबे जी, श्रद्धा मिश्रा जी, मंजू कुमारी जी, उषा गुप्ता जी, नेहा तिवारी जी, सोनम राजपूत जी, श्रद्धा जी, दुआ जी, विनय मैनी जी। क्लियर चल रहा है? अनुराधा जी क्लियर हुआ जी। मंजू कुमारी जी, नंदनी जी, उपासना चौहान जी, विनय मैनी जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। शिल्पी श्रीवास्तव जी, सोनम राजपूत जी, जितेंद्र कुमार जी, श्रद्धा मिश्रा जी, नेहा गंगवार जी, पूनम पांडे जी, सोनू जयकर जी, आदित्य, आद्या प्रियंका जी, मोहम्मद शमीम साहब, नेहा तिवारी जी, धर्मेंद्र कुमार जी, जी सर क्लियर, राजकुमार रस्तोगी जी, विनय मैनी जी, पूनम पांडे जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की क्लियर। नेक्स्ट चलते हैं टेन नंबर क्वेश्चन।
ये ASSERTION_REASON का जो है, आपको ASSERTION_REASON कहीं और बाहर से देखने की जरूरत नहीं। जो ASSERTION_REASON के क्वेश्चन होंगे आपको यहीं से मिल जाएंगे। In leptosporangiate development sporangia are formed from initial, single initial. Leptosporangiate में क्या होता है? लेप्टोस्पोरेंजिएट में सिंगल इनिशियल से बनता है। यूस्पोरेंजिएट में ग्रुप ऑफ इनिशियल से बनता है। बताने की कोशिश करिएगा, उम्मीद करता हूं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। ये आपका पढ़ा हुआ, जाना हुआ, समझा हुआ प्रश्न है। पढ़ा हुआ, जाना हुआ, समझा हुआ प्रश्न है और मुझे पूरी उम्मीद है कि आप सभी का करेक्ट आंसर आएगा। जी, लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है कि इसका सही आंसर क्या हो जाएगा। सर जी ये भी सही है। लेप्टोस्पोरेंजिएट मतलब सिंगल, यूस्पोरेंजिएट मतलब ग्रुप, यूस्पोरेंजिएट मतलब ग्रुप इनिशियल से बनता है ये, और ये इससे बनता है। इस आधार से आपका ये आंसर कौन सा हो जाएगा? बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। किसी को ये तो नहीं लग रहा था कि ए हो जाएगा, किसी को ये तो नहीं लग रहा था कि ए हो जाएगा। Fertilization in Cycas is called zoogamy. Cycas में फर्टिलाइजेशन को जुआडोगैमी कहा जाता है। बच्चा बच्चा जानता है ये जुआडोगैमी काफी फेमस है। साइकस में फर्टिलाइजेशन को जुआडोगैमी कहा जाता है, बिल्कुल सही है, no doubt. Fertilization in Cycas takes place by the formation of pollen tube. आप बताएंगे ये भी सही है कि इसमें फर्टिलाइजेशन में पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है। ये दोनों सही है। किसी को लग रहा है कि ये एक्सप्लेनेशन कर रहा है कि नहीं? उम्मीद करते हैं कि सभी को लग रहा होगा इसमें एक्सप्लेनेशन की बात नहीं है, इसलिए इसका भी आंसर बी है। जी, इसका भी आंसर बी है और आप में से लगभग सभी लोगों का आंसर बी आ रहा होगा। जी, लगभग सभी लोगों का बी आंसर आ रहा होगा, लेकिन क्या करेंगे, कुछ लोग हैं जैसे नेहा तिवारी जी हैं, उनका आ रहा है ए, और जो है अनुराधा जी हैं उनको आ रहा है ए। जी, और ये लोग जो जिनका ए आ रहा था ना, पता है वो कैसे सोच रहे थे? वो ऐसे सोच रहे थे, देखिए, fertilization in Cycas is called zoogamy. Cycas में फर्टिलाइजेशन को जुआडोगैमी कहते हैं क्योंकि साइकस में फर्टिलाइजेशन के समय पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है, और जिसमें पॉलन ट्यूब का फॉर्मेशन होता है उसको जुआडोगैमी कहते हैं इन लोगों के सोच में। मतलब इन लोगों ने सोचा क्योंकि पॉलन ट्यूब से होता है इसलिए इसको क्या कहते हैं, जुआडोगैमी कहते हैं। भैया दोनों सही है, लेकिन ये एक्सप्लेनेशन नहीं।
इसका बी आंसर करेक्ट है और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर है। Next question, question number 12। अरे ये लोग तो ऐसे भी, अगर इनसे हिंदी में क्वेश्चन पूछो कि मैं दिल्ली जा रहा हूं, मैं दिल्ली जा रहा हूं, अगर कोई कहे मैं दिल्ली जा रहा हूं, तुम लखनऊ जा रहे हो, तुम लखनऊ जा रहे हो। अब इनसे कोई कहे देखो क्योंकि से जुड़ता है, तो हाँ जोड़ेंगे, मैं दिल्ली जा रहा हूं क्योंकि तुम लखनऊ जा रहे हो। जी जोड़ दिया ना, हाँ बहुत फट से जोड़ा, because लगा दिया, क्या करना था, सेंटेंस बने ना बने उससे मतलब थोड़ी है, लगाना था because लगा दिया। मैं दिल्ली जा रहा हूं तुम क्योंकि तुम लखनऊ जा रहे हो। जबकि यहां पर सिंपल में जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, मैं दिल्ली जा रहा हूं और तुम लखनऊ जा रहे हो। लेकिन ये क्योंकि जोड़ देंगे, नो मैटर, इनसे क्या मतलब सेंटेंस की ऐसी की तैसी हो रही है कि नहीं हो रही है, इट इज नॉट गुड। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। असर्शन, आज तक ये लोग खूब बोलते आए ना, until you will not come, आज तक खूब बोलते आए हैं until you will not come, जब तक तुम नहीं आओगे, until you will not come, जब तक तुम नहीं आओगे। इनसे क्या मतलब कि सेंटेंस गलत है, इनसे ये थोड़ी मतलब है, इनसे तो बोलने से मतलब है। और खूब बोलते हैं until you will not come. उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर। जी ये भी बोलते हैं until you will not come, ये नहीं जानते कि अंटिल का मतलब पहले से आ गया ना होता है ना, दो दो बार ना बोलना जरूरी है। जब तक तुम नहीं आओगे, जब तक तुम नहीं नहीं आओगे। और यहां पर यह भी गलत है, यह कुछ नहीं होगा, यहां होगा अंटिल यू कम, जब तक तुम नहीं आओगे। आइए चलते। Leaves of Bryophyllum Begonia help in vegetative multiplication. इतना क्यों समझाया? इतना इसलिए समझाया कि कम से कम अब सेंटेंस को सोचेंगे <coughs> तो अपनी, अपनी नजर में नहीं, सच क्या है वो सोचेंगे, सच्चाई सोचना है। Leaves of Bryophyllum Begonia help in vegetative multiplication, बिल्कुल सही है। Leaves of these plants possess an adventitious bud, क्योंकि इनकी लीव्स में एडवेंटिशियस बड्स पाई जाती हैं। देखिए असर्शन और रीजन दोनों आपके सामने हैं, देखिए एक्सप्लेन कर रहा है।
लीव्स ऑफ ब्रायोफिलम, ब्रायोफिलम की लीव्स, बिगोनिया, बिगोनिया की leaf help in vegetative multiplication. ये वेजिटेटिव मल्टीप्लिकेशन में हेल्प करती है। क्यों? क्योंकि इनकी पत्तियों में leaves of these plants possess adventitious buds, क्योंकि इनकी पत्तियों में एडवेंटिशियस बड्स पाई जाती हैं। बताइएगा मैच कर रहा है, मैच कर रहा है या नहीं, बताइएगा। उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। जी देखिए मैच कर रहा है, उम्मीद करते हैं कि बताएँगे आप मैच कर रहा है कि नहीं। हाँ मैच कर रहा है ना, किसी को ऐसा तो नहीं लग रहा है? जी उम्मीद करते हैं सभी को लग रहा है सर मैच कर रहा है। जी बिल्कुल मैच कर रहा है। पत्तियों की बात ऊपर हुई है, पत्तियों की बात कहां हुई है? पत्तियों की बात नीचे भी हुई है। पत्तियों की बात ऊपर भी हुई है, पत्तियों की बात नीचे भी हुई है। तो उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर और इसका सही आंसर हो जाएगा A is the right answer. A is the right answer. Next question देखिए, किसी का गलत नहीं हुआ, सब लोगों ने अपनी बात सोचा है। Maize is an albuminous seed. Maize एक एल्बुमिनस सीड है, you know जी। मेज जो होता है वो एल्बुमिनस सीड है। Endosperm is completely absorb by its growing embryo. जो इंडोस्पर्म होता है वो कंप्लीटली एब्जॉर्ब होता है बाय ग्रोइंग एम्ब्रियो। आप कहेंगे सर जी एल्बुमिनस होता है तो completely endosperm is not completely absorb होना चाहिए। अब ये एल्बुमिनस सीड है तो नॉट होना चाहिए, इसका मतलब ये दूसरा वाला गलत है। एल्बुमिनस सीड में क्या होते हैं? एल्बुमिनस सीड में प्रेजेंट होता है ना एल्बुमिन। जी जी उम्मीद करते हैं कि आप सभी लोगों को यह समझ में आया होगा। समझ में आया कि नहीं आया? असर्शन तो सही है, लेकिन रीजन इसका क्या है? इसका रीजन गलत, reason incorrect. Endosperm is not completely absorbed. इसमें आप बताएँगे इंडोस्पर्म कंप्लीटली एब्जॉर्ब्ड नहीं होता जी। लेकिन ये लोग तो उलझे थे कि इसमें मैच कर रहा है कि नहीं, मतलब सारा दिमाग इसमें लगा दिए थे कि मैच कर रहा है कि नहीं, और सारे ऑप्शन भूल गए थे। ऐसा मत करिए, और सारे ऑप्शन मत भूलिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, 14 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर। The flowers of coriander is hypogynous. सबसे पहले ये आपके ज्ञान को चेक करता है, उसके बाद फिर आपके मेंटल स्टेटस को चेक करता है कि आप सोचते कैसा है। अब आप सोचते हैं the flower of coriander is hypogynous, एक है, अब ये सही है कि गलत वो आप सोचेंगे।
In hypogynous flower the ovary occupies the highest position. अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन ये पूछा गया है तो यहाँ पर लिखा रहता है लोवेस्ट पोजीशन, तो जो लोग क्वेश्चन वहां याद करके जाते हैं ना, वहाँ पर फिर गड़बड़ कर देते हैं। हमेशा ये लोवेस्ट पोजीशन पूछा गया है, लेकिन यहाँ पर हाईएस्ट पोजीशन किया गया है। तो सबसे पहले आपको ये सोचना है कि ये असर्शन सही है कि गलत। अब असर्शन के आप अंदर घुसे, कोरिएंडर, कोरिएंडर में गए तो आपको याद आया अम्बेलीफेरी फैमिली का है ये, ये अम्बेलीफेरी फैमिली का है, ये एपीएसी फैमिली उसी को बोलते हैं, नया नाम है, एपीएसी फैमिली का है। ये जो है ये कैसा होता है, बाई कार्पिलरी होता है, ये बाई कार्पिलरी होता है, सिन कार्पस होता है और इसमें इंफीरियर ओवरी पाई जाती है। ओ my God, जब आपको याद आया इंफीरियर ओवरी पाई जाती है, इसका मतलब पहला गलत हो गया। अब जब आपको इतना ज्ञान रहेगा तब आप कहेंगे assertion is incorrect, assertion incorrect है। हाइपोगाइनस में ovary occupies the highest position, ये सही है, इसका आंसर हो जाएगा डी। जब आप इतना जानेंगे तो इसका आंसर आपका डी आ जाएगा, और नहीं जानेंगे तो आंसर क्या आएगा, you know. तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा, इसका सही आंसर हो जाएगा डी। और लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए, D is the right answer. उम्मीद करते हैं सभी का करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, असर्शन और रीजन का नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 15 आपकी स्क्रीन पर। In cymose tap root system oldest branch lies very near the growing point of the root, while the youngest branch is farthest away from it. समझिए, इन साइमोज, साइमोज कंडीशन में tap root system oldest branch, in cymose tap root system, cymose tap root system में oldest branch lies very near, जो ओल्डेस्ट ब्रांच होती हैं वो बहुत पास होती हैं point of the root, while the youngest branch, जो यंगेस्ट ब्रांच होती हैं वो काफी दूर होती हैं। अगर आप टैप रूट सिस्टम देखें तो टैप रूट सिस्टम में आपको याद होगा कि टैप रूट सिस्टम में क्या होता है। टैप रूट सिस्टम में ये, ये जो ओल्डेस्ट ब्रांच होती हैं, ये ओल्डेस्ट ब्रांच काफी पास होती हैं और जो ये यंगेस्ट ब्रांच होती हैं वो काफी दूर होती हैं। यही आपसे कह रहे हैं, ये कह रहे हैं जो ओल्डेस्ट होती हैं वो काफी पास होती हैं और जो यंगेस्ट होती हैं वो काफी दूर होती हैं। तो ये बात तो बिल्कुल सही है।
ये बात बिल्कुल सही है। In cymose tap root system, in cymose tap root system the primary root itself stop growing after some times but secondary roots carry on further growth. ये भी सही है जी। आप इसमें अगर टैप रूट सिस्टम देखें तो टैप रूट सिस्टम में आप क्या पाते हैं, टैप रूट सिस्टम में जो प्राइमरी रूट होती है वो स्टॉप हो जाती है, वो ग्रो नहीं करती, डिवीजन नहीं करती, लेकिन जो सेकेंडरी रूट होती है वो फर्दर डिवाइड करती है और इस तरह से रूट सिस्टम का फॉर्मेशन करती है। इसलिए ऐसा होता है, जो दूर चली जाती हैं, इसकी मेन वजह यह है। और यहां पर साइमोस को हटा दीजिए तो आपको और सही क्लियर आएगा इन टैप रूट सिस्टम, तो नो डाउट खत्म हो जाएगा। टैप रूट सिस्टम में यह देखने को मिलता है जी। उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें क्लियर समझ आया जी। एक कॉन्सेप्ट यहां पर याद रखिएगा कि टैप रूट सिस्टम में क्या होता है। टैप रूट सिस्टम में या साइमोस टैप रूट सिस्टम में जो प्राइमरी रूट होती है itself it stop growing after some times, कुछ समय बाद ये ग्रो करना बंद कर देती हैं और जो सेकेंडरी होती है वो कैरी ऑन करती हैं, जिससे क्या होता है जो ओल्ड रूट होती हैं वो पास रह जाती हैं और जो इसकी जो है यंग रूट होती हैं वो दूर चली जाती हैं। उम्मीद करते हैं एवरीवन क्लियर, उम्मीद करते हैं सभी लोगों की क्लियर जी। नेक्स्ट पर चलते हैं, इंपॉर्टेंट 16 नंबर क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर। The aleurone layer is diploid, कह रहे हैं जो एल्यूरॉन लेयर होती है वो डिप्लॉयड होती है। एल्यूरॉन लेयर इज डिप्लॉयड, बिल्कुल सही है। एल्यूरॉन लेयर डिप्लॉयड होती है, बिल्कुल सही। इट सिक्रीट्स हाइड्रोलिटिक एंजाइम, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम सिक्रीट करती है, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम सिक्रीट करती है। कह रहे हैं कि aleurone layer is diploid because, क्योंकि इट सिक्रीट्स हाइड्रोलिटिक एंजाइम, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम सिक्रीट करती है इसलिए डिप्लॉयड होती है। सही लग रहा है, ये हाइड्रोलिटिक एंजाइम सिक्रीट करती है इसलिए डिप्लॉयड होती है, सही है जी। कितने लोगों को लग रहा है कि सही है? जब कोई अच्छा काम होता है तो बफरिंग हो ही जाती है, क्या करोगे? जब अच्छे काम के अच्छा, अच्छा कुछ काम होता है तो हो ही जाता है जी।
उम्मीद करते हैं कि तो आप कहेंगे नो सर, ये जो है ऐसा नहीं होता है, अर्थात इसका सही आंसर है बी। ये क्यों से नहीं जुड़ रहा है ना, देखिए थोड़ी सी डांट क्या लगाए थे, कोई क्वेश्चन आप गलत नहीं कर रहे हैं, अच्छी बात है। ऐसे डांट लगाने से क्वेश्चन सही होने लगते ना, तो फिर एग्जाम के एक दिन पहले डांट लगाता और अगले दिन एग्जाम खूब अच्छा हो जाता। Custard apple is a type of etaerio of berries. Custard apple जो है ये इटारियो ऑफ बेरीज है, बिल्कुल सही है। कस्टर्ड एप्पल किसमें आता है? इटारियो ऑफ बेरीज में आता है, ये इटारियो ऑफ बेरीज है। तो असर्शन इसका क्या है? असर्शन इसका बिल्कुल सही है। कस्टर्ड एप्पल क्या है? कस्टर्ड एप्पल को इटारियो ऑफ बेरीज कहा जाता है। रीजन में आ जाइए, inner layer of pericarp of individual berry of custard apple is edible. इसका करेक्ट आंसर ये भी है कि इसका जो है इनर लेयर जो होती है उसे पेरिकार्प कहते हैं। Individual berry of custard apple is edible और वो खाने योग्य होती है। तो आप बताएँगे सर इस तरह से ये दोनों correct. Custard apple type of etaerio होते हैं क्योंकि इनकी इनर लेयर जो होती है पेरिकार्प कहलाती है और वो खाने योग्य होती है। आप कहेंगे नहीं सर ये कोई मैच नहीं कर रहा है, इसलिए इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? बी। दोनों सही हैं, गलत कोई नहीं है, लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है। दोनों सही हैं लेकिन एक्सप्लेनेशन नहीं हो रहा है। क्या नहीं हो रहा है? एक्सप्लेनेशन। 18 नंबर क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है आपकी स्क्रीन पर और उम्मीद करते हैं लगभग आप लोगों का करेक्ट आंसर आना चाहिए। असर्शन में आपसे कह रहे हैं कि radial symmetry in animal, animal में radial symmetry is advantageous in detecting food and danger. मतलब रेडियल सिमेट्री वाले जो एनिमल होते हैं उनको यह फायदा होता है कि वो फूड या डेंजर को डिटेक्ट कर लेते हैं। बिल्कुल सही बात है। It allows the animals to be able to respond to stimulus from any direction. और ये एनिमल्स को ये कैपेबिलिटी देते हैं, इस तरह के बनाते हैं कि ये किसी डायरेक्शन में स्टिमुलस को रिस्पॉन्स दे लेते हैं। तो असर्शन भी इसका सही है, रीजन भी सही है। तो बताइएगा ये क्यों किसे जुड़ रहा है कि नहीं? रेडियल सिमेट्री जिन एनिमल्स में होती है उनको फायदा ये होता है कि वो फूड को डिटेक्ट कर लेते हैं, डेंजर को आसानी से समझ लेते हैं, क्योंकि ये जो रेडियल सिमेट्री होती है ये एनिमल्स को किसी भी डायरेक्शन से स्टिमुलस को रिस्पॉन्ड करने में मदद करती है। तो आप बताएँगे सर ये तो मैच कर रहा है, ऐसा क्यों होता है? क्योंकि ये किसी डायरेक्शन में स्टिमुलस को रिस्पॉन्स कर सकते हैं, इसलिए आप सभी का करेक्ट आंसर आ रहा होगा both assertion and reason are correct. Ji.
क्लियर है? एक्सप्लेन हो रहा है। देखिए अनुराधा जी और नेहा तिवारी जी से गलत नहीं होने वाला है। धर्मेंद्र जी से अभी भी हॉटस्पॉट चल रहा है, उनकी भी क्लास लगनी चाहिए। <clears throat> असर्शन ए में कहा जा रहा है tapeworm, round worm and pin worm are endoparasite in human intestine. ये ह्यूमन इंटेस्टाइन में इंडोपैरासाइट के रूप में रहते हैं। क्या भाई सही है? Tapeworm, round worm, pin worm ये ह्यूमन इंटेस्टाइन में रहते हैं। आपने कहा यस सर सही है। फिर कह रहे हैं improperly cooked food is the source of intestinal infection. Intestinal infection का जो सोर्स है वो क्या है? इम्प्रॉपरली कुक्ड फूड है। तो आप बताइए इन दोनों का कोई आपस में रिलेशन समझ में आ रहा है? बात तो दोनों सही है। इंटेस्टाइनल इंफेक्शन जो होता है वो इम्प्रॉपरली कुक्ड फूड से होता है। अब बताइए दोनों का कोई कॉम्बिनेशन बन रहा है? अगर बन रहा है तो ए होगा, नहीं बन रहा है तो बी होगा। शिल्पी श्रीवास्तव जी बता रहे हैं सर जी 19 का सी सही है। अब शिल्पी जी की बात माने तो 19 का सी मतलब असर्शन करेक्ट है, रीजन इनकरेक्ट। कैसे भैया? इम्प्रॉपरली कुक्ड फूड जो होता है वो इंटेस्टाइनल इंफेक्शन के लिए तो इंपॉर्टेंट है, ये इंटेस्टाइनल इंफेक्शन करता है, लेकिन इसका कोई संबंध नहीं है टेपवर्म से, राउंड वॉर्म से, पिन वॉर्म से, इसलिए इसका सही आंसर है बी। जी इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा बी। ये कोई एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है, नो एक्सप्लेनेशन, बिल्कुल सही जी। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा B. B is the right answer. Next question, question number 20 आपकी स्क्रीन पर। उम्मीद करता हूं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। Insects are different from spiders. Insects जो होते हैं वो स्पाइडर से अलग होते हैं। क्या भाई सही है? हाँ, कुछ लोग कह रहे हैं सर जी इंसेक्ट जो होता है वो इंसेक्टा क्लास को बिलोंग करता है और जो स्पाइडर होता है वो अरेक्निडा को बिलोंग करता है। जब इनके क्लास अलग तो ये अलग। हाँ सही है। Insects and spider belong to different phylum. ये डिफरेंट फाइलम को बिलोंग करते हैं इन एनिमल किंगडम। आप कहेंगे सर जी ये तो घोर अन्याय है, ये दोनों आर्थ्रोपोडा को बिलोंग करते हैं, मतलब ये गलत है और ये सही है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का आंसर आ रहा होगा। Assertion is right, reason is.
ASSERTION करेक्ट बट रीजन जो है ये रॉन्ग है। क्लियर? उम्मीद करता हूं लगभग आप में से सभी लोगों का सी आंसर आ रहा होगा। कौन सा आंसर आ रहा है? सी आंसर आ रहा होगा और ये सी आंसर आप लोगों का करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। उससे पहले आप में से जिन लोगों ने आज एडमिशन की प्रक्रिया पूरी की है वो सभी लोग जो है ब्लड और ब्लड सर्कुलेशन के टॉपिक को अपनी कॉपी में नोट करेंगे। और नए लोग जो, जो है अभी क्लास से नहीं जुड़े हैं और क्लास से जुड़ना चाहते हैं, eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। जो लोग 2024 और 25 के एग्जामिनेशन के लिए प्रिपरेशन कर रहे हैं, 2024 और 25 के लिए एग्जाम के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं, जिनका अभी एमएससी फर्स्ट ईयर चल रहा है या सेकेंड ईयर चल रहा है, मतलब लास्ट ईयर चल रहा है, वो इस बैच से जुड़ सकते हैं। जिसका बीएड फाइनल ईयर चल रहा है वो बैच से जुड़ सकते हैं। और जिन लोगों को TGT, PGT, LT, GIC और जो है आप कह सकते हैं कि KVS, NVS आने वाले 2024 में आपके इतने एग्जाम होने, अब आपको पता है या नहीं पता है I don't know, लेकिन 2024 में आप टीजीटी का भी एग्जाम देंगे, पीजीटी का भी देंगे, 2022 का भी देंगे और इंफॉर्मेशन है कि हो सकता है 2023 का भी दें। और आने वाले समय में सिस्टम इतना अच्छा होगा कि हर साल प्रत्येक ईयर चांस बन रहा है कि प्रत्येक ईयर एग्जाम होगा। जो आप जो है लेजी टाइप के होते जा रहे थे इसको भी दूर किया जाएगा और इसी में मौका होगा कि आपका काम हो जाए। और आप सभी को पता है ये कभी भी अनाउंस हो सकती है, ये कभी भी अनाउंस हो सकती है, दो वैकेंसी कभी भी अनाउंस हो सकती है, इसकी कभी भी डेट आ सकती है। तो कम से कम आप सभी लोग पूरे मूड के साथ तैयारी करें। और जो लोग KVS और NVS में भी इंटरेस्ट रखते हैं वो सभी लोग बैच से जुड़ने के लिए 2024 और 25 के लिए आप सभी लोग eight seven five six seven zero three five double eight पर ज्वाइन बायोलॉजी लिखकर भेजें और अपने एडमिशन की प्रक्रिया को पूरा करें। दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं आपकी संस्था में एनसीईआरटी का बैच भी कंटिन्यू चल रहा है। आप में से जो एनसीईआरटी को लाइन टू लाइन पढ़ना चाहते हैं, जो समझना चाहते हैं, वो एनसीईआरटी बैच से जुड़ करके एनसीईआरटी को एक बार कंप्लीट कर लें, परफेक्शन आएगा और आज सिलेक्शन लेने में आसानी होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 21 आपकी स्क्रीन पर, बताने की कोशिश करिएगा, आसान सा क्वेश्चन है और उम्मीद करता हूं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आएगा। Arthropods are able to survive in adverse condition. Arthropods adverse condition में सर्वाइव होने में सक्षम थे, बिल्कुल थे, नो डाउट।
Arthropods have well developed sense organ, compound eyes and taste receptors. क्या भैया इसलिए ये सरवाइव हुए? दोनों का कोई नाता है? दोनों का कोई नाता लग रहा है आपको? जी बताने की कोशिश करिएगा, जी बताने की कोशिश करिएगा। अरे जो है आप लोगों के आंसर ए आ रहे हैं, मुझे कितना अफसोस लगा, सो सैड, क्या करें हम। मतलब इनको इतना अक्ल काम नहीं कर रहा है कि survive in adverse condition, arthropod adverse condition में सरवाइव कर सकते हैं, करते हैं। क्यों? क्योंकि आर्थ्रोपोड का जो एक्सोस्केलेटन होता है वो एक्सोस्केलेटन काइटिन का बना होता है, इसलिए ये सरवाइव करते हैं। गंदे सड़े लोग बता रहे हैं कि इसलिए सरवाइव करते हैं कि उनका सेंस आर्गन बहुत अच्छा है, उनकी आँखें बहुत अच्छी हैं, उनको टेस्ट का ज्ञान बहुत अच्छा है। हमेशा से पढ़े हैं कि आर्थ्रोपोड जो थे वो सरवाइव किए। क्यों सरवाइव किए? क्योंकि उनके पास एक्सोस्केलेटन था, काइटिन का बना हुआ एक्सोस्केलेटन था। गंदे, ये इसमें दोनों सही है, ये इसका एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है जी। इसका करेक्ट आंसर क्या हो जाएगा? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि ये दोनों सही हैं, एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन 22 आपकी स्क्रीन पर, आसान सा question. Animals that have exoskeleton lacks an endoskeleton. करें कि ऐसे animals, animals that have exoskeleton, जिसके पास एक्सोस्केलेटन होता है उसके पास इंडोस्केलेटन नहीं होता। क्या सही है कि गलत? Skeleton cells in the embryonic stage migrate either to produce exoskeleton, या तो ये एक्सोस्केलेटन बनाता है या तो एंडोस्केलेटन बनाता है, बट नेवर बोथ, लेकिन कभी दोनों नहीं बनाता है। अब पता ही नहीं है तो क्या टिक करेंगे? कोई आंसर आ रहा है? देखें जी।
जी अब आ ही नहीं रहा है बच्चों को, क्या किया जाए? देखिए बिल्कुल आसान है। एक एग्जाम्पल है चिलोन, नाम सुना है चिलोन? आपको सोचना चाहिए चिलोन, चिलोन को क्या कहते हैं? टर्टल कहते हैं। एक नाम सुना है टेस्ट्यूडो, टेस्ट्यूडो को क्या कहते हैं? टर्टवाइज कहते हैं। ये जो टेस्ट्यूडो और चिलोन है, इसमें एक्सोस्केलेटन भी होता है और इंडोस्केलेटन भी होता है। इनमें इंडोस्केलेटन भी होता है और एल्डो एंडोस्केलेटन, एक्सोस्केलेटन भी होता है और एंडोस्केलेटन भी होता है। इसका मतलब ये पहला वाला क्या हो गया? गलत हो गया। इसमें एंडोस्केलेटन भी होता है और एक्सोस्केलेटन भी होता है, इसलिए क्या हो गया? ये गलत हो गया। क्लियर? और जब दोनों होता है तो ये भी गलत हो गया, इसका दोनों गलत हो गया, इसका डी आंसर सही है। भैया चिलोन में और टेस्ट्यूडो में क्या होता है? एक्सोस्केलेटन के साथ साथ एंडोस्केलेटन भी होता है, और जब दोनों होता है तो उस कंडीशन के आधार पर हम ये कह सकते हैं, मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि जो है डी इसका करेक्ट आंसर है। जी डन, याद रखिएगा। Next, amphibians can not survive in sea water. Amphibians जो हैं ये सी वाटर में सर्वाइव नहीं कर सकते, सच है? यस सर। एम्फीबियंस जो हैं वो सी वाटर में सर्वाइव नहीं कर सकते। क्यों? Amphibians have lungs for breathing on lands, these would collapse under the water pressure of the sea. Amphibians sea water में सर्वाइव नहीं कर सकते, ये फ्रेश वाटर में सर्वाइव करते हैं। कहां सर्वाइव करते हैं? फ्रेश वाटर में सर्वाइव करते हैं। ये करेक्ट है। असर्शन क्या है? करेक्ट है। Amphibians have lungs for breathing on lands, these would collapse under the water pressure of the sea. कह रहे हैं कि इसका लंग्स कोलैप्स कर जाएगा सी में, ये गलत है। रीजन क्या है? Reason incorrect. रीजन क्या है? Reason incorrect. ASSERTION correct है, assertion is correct but reason is incorrect. जी इसके लंग्स कोलैप्स नहीं कर जाएंगे, जब ये फ्रेश वाटर से सी वाटर में जाएगा तो इसके बॉडी में पानी आ जाएगा जी, या फिर इसकी बॉडी से पानी बाहर निकल जाएगा। लंग्स का इफेक्शन, लंग्स का कोई इंफेक्शन नहीं है इसका। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा कि ये दूसरा गलत है। जी दूसरा क्या है? दूसरा गलत है, इसका रीजन गलत है। क्लियर?
नेक्स्ट क्वेश्चन 24, amphibians are cold blooded. Amphibians जो होते हैं वो कोल्ड ब्लडेड होते हैं, बात सही है। Amphibians are cold blooded. Amphibians can not regulate their body temperature, क्योंकि ये अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं, रेगुलेट नहीं कर पाते हैं with the change in environment. With the change in environment, जब एनवायरमेंट चेंज होता है तो ये अपने बॉडी टेम्परेचर को चेंज नहीं कर पाते हैं। Amphibians can not regulate their body temperature, ये अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते हैं। With the change in environment, जब एनवायरमेंट चेंज होता है मतलब इनका बॉडी टेम्परेचर एनवायरमेंट के अकॉर्डिंग चेंज हो जाता है। हेंस कॉल्ड एक्टोथर्म, इसलिए एक्टोथर्म भी कहते हैं। जी लाइन काफी घुमा के है इसका। एम्फीबियंस कोल्ड ब्लडेड होते हैं, क्यों? क्योंकि ये अपने बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट नहीं कर पाते हैं, एनवायरमेंट के अनुसार इनका बॉडी टेम्परेचर चेंज होता है, इसलिए इनको कोल्ड ब्लडेड कहते हैं। जो वार्म ब्लडेड होते हैं वो अपनी बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर लेते हैं, इन्हें पोइकिलोथर्म्स भी कहते हैं। दोनों करेक्ट हैं और दोनों एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। दोनों करेक्ट हैं और दोनों क्या कर रहा है, दोनों एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। समझ आया? दोनों करेक्ट हैं और दोनों और जो है एक्सप्लेनेशन भी कर रहा है। And reason is the correct explanation of assertion. Clear? ये असर्शन का करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। Whales can lie in cold water. Whale जो होती है वो ठंडे पानी में रहती है। को whale, whales can lie in cold water. Whale ठंडे पानी में रह सकती है। As they have a thick coat of blubber under the skin, क्योंकि इसके स्किन के अंदर क्या होता है, इसके स्किन के अंदर ब्लबर प्रेजेंट होता है। और इसकी व्याख्या कर रहा है, blubber consist of adipose tissue that insulate the body. Blubbers जो होते हैं वो एडिपोज टिश्यू के बने होते हैं, ये बॉडी को हीट देते हैं, इंसुलेशन देते हैं। मतलब ये भी सही है, ये भी सही है। बताइएगा इसका एक्सप्लेनेशन ये कर रहा है? आप कहेंगे यस सर कर रहा है। ये कोल्ड वाटर में रहता है, रह सकता है क्योंकि इसके स्किन के नीचे ब्लबर है और ब्लबर जो होता है इसके एडिपोज टिश्यू का बना होता है और इसका इंसुलेशन करता है, इसका इंसुलेशन करता है, इसे इंसुलेट करता है। बोथ करेक्ट हैं और सही एक्सप्लेनेशन भी कर रहे हैं जी।
उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Next question, question number 26 आपकी स्क्रीन पर। Bone is the hardest tissue of the body. Bone जो है ये हार्डेस्ट टिश्यू है शरीर का। जी, बोन जो है hardest tissue of the body है। Bone is the hardest tissue of the body. Bone hardest tissue है। बोन जो है हार्डेस्ट टिश्यू है। आप बताएंगे yes sir. The matrix of bones is calcified. क्यों? क्योंकि जो बोन्स का मैट्रिक्स होता है वो कैल्सिफाइड है, इसलिए हार्डेस्ट है। कह रहे हैं कि बोन जो है हार्डेस्ट टिश्यू होता है शरीर का, क्यों? क्योंकि मैट्रिक्स ऑफ बोन जो होता है वो कैल्सिफाइड होता है। और उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा होगा कि सर जी एक्सप्लेनेशन कर रहा है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि मैट्रिक्स ऑफ बोन जो होता है वो कैल्सिफाइड होता है, इसलिए hardest part of the body इसे समझा जाता है। और उम्मीद करते हैं लगभग सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 27 आपकी स्क्रीन पर असर्शन में लिखा है bone possess longitudinal canal called lacunae. Bone में लॉन्गिट्यूडनल कैनाल होती हैं जिसे लैकुनी कहते हैं। बिल्कुल सही है। बोन्स में लॉन्गिट्यूडनल कैनाल होती हैं जिनको लैकुनी कहते हैं। Haversian canal carries blood vessels and nerve. Haversian canal होती हैं जो ब्लड वेसल्स और नर्व को बोन तक पहुंचाती हैं। तो ये हैवर्सियन कैनाल के लिए जो पॉइंट लिखा है ये भी सही है, और ये बोन के लिए जो लिखा है ये भी सही है। क्या देखिए एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं, कह रहे हैं कि बोन में लॉन्गिट्यूडनल कैनाल पाई जाती हैं जिसे लैकुनी कहते हैं, क्योंकि हैवर्सियन कैनाल जो होती हैं वो ब्लड वेसल्स और नर्व को बोन तक ले जाती है। क्या एक्सप्लेन कर रहे हैं? या दोनों सही है लेकिन अलग-अलग बात है, या दोनों सही है लेकिन अलग-अलग बातें कर रहा है? तो आप बताएंगे सर दोनों सही हैं और ये अलग-अलग बातें कर रहे हैं, ये एक बात नहीं कर रहे हैं, इसलिए इसका आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। 27 के, सेवन के बाद 28, blood is connective tissue. Blood एक कनेक्टिव टिश्यू होता है विथ फ्लूइड प्लाज्मा मैट्रिक्स, जिसमें फ्लूइड होता है, फ्लूइड जो फ्लूइड के रूप में होता है। आप बताएंगे यस सर सही है, नो डाउट, डन। दूसरा कह रहा है रीजन में all connective tissue are soft, सभी कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट होते हैं। अभी हम लोग पढ़ के गए कि सभी कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट, सॉफ्ट नहीं होते, कु-, कुछ कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट होते हैं, जैसे टेंडॉन, लिगामेंट, ये सब क्या है, ये सॉफ्ट है, बाकी तो हार्ड कनेक्टिव टिश्यू होते हैं। तो इसका मतलब ये क्या है, महा गलत है। सभी कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट होते हैं, नो, सभी कनेक्टिव टिश्यू सॉफ्ट नहीं होते।
जी ये गलत है। All connective tissue are soft, no, सभी सॉफ्ट नहीं होते। ASSERTION is correct, reason is not correct. इसका सही आंसर हो जाएगा ASSERTION is correct, reason is not correct. Tendon, बहुत अच्छा क्वेश्चन है। टेंडॉन, जब एक डॉन आता है तो क्या करता है? जब एक डॉन आता है तो ये जो आपकी हड्डी है, हड्डी, ये जो बोन है आपकी, इस बोन को मसल से अलग कर देता है। जब एक डॉन आता है तो क्या करता है? हड्डी को मसल से अलग कर देता है। मतलब B plus M, bone plus muscles को अलग करता है, उसे बोलते हैं टेंडॉन। पहले तो ये कॉन्सेप्ट हो, जो बोन प्लस मसल से मिलकर बनता है, जो बोन प्लस बी बी, जो बीबी से मिलकर बनता होता है, बोन प्लस बोन, इसे बोलते हैं लीगामेंट। जी लीगामेंट, इसे बोलते हैं लीगामेंट। आप पढ़िए, tendon is present in all bone joints. आप कहेंगे टेंडॉन सभी बोन, बोन ज्वाइंट्स में प्रेजेंट होता है। Tendon connects the bone at the joints and holds them in position, और उसे पोजीशन में होल्ड करता है। आप कहेंगे sir tendon is present on all bone joints, tendon सभी बोन ज्वाइंट्स में प्रेजेंट होता है। आप कहेंगे नो सर, टेंडॉन नहीं प्रेजेंट होता, लिगामेंट्स प्रेजेंट होता है, लिगामेंट्स प्रेजेंट होता है, इसलिए पहला गलत। Tendon connects the bones at the joints and holds them in position. ये ज्वाइंट्स को कनेक्ट करता है, ये ज्वाइंट्स को कनेक्ट करता है, जी सही है, ये ज्वाइंट को मसल से जोड़ता है। इसका मतलब reason is correct, ASSERTION is incorrect. Reason correct है, ASSERTION इनकरेक्ट। लिगामेंट्स जो है जोड़ता है। जी उम्मीद करते हैं सभी लोगों को समझ में आया होगा। Clear, done to all. Next question, question number 30 आपकी स्क्रीन पर। The secretion of collateral glands, collateral glands याद आया कॉकरोच में। Secretion of collateral glands cockroach में। The secretion of collateral glands forms the egg case in cockroach. ये कॉकरोच में एग केस का फॉर्मेशन करते हैं। The secretion of collateral glands forms the egg case in cockroach, एकदम सही है, नो डाउट।
The development in cockroach is hemimetabolous, ये भी सही है। क्या भैया इन दोनों का कोई संबंध पता चल रहा है, कोई रिलेशन जिससे आप ये बता सकें कि इसका एक्सप्लेनेशन है? असर्शन का एक्सप्लेनेशन रीजन है? आप कहेंगे secretion of collateral glands forms the eggs case in cockroach, development in cockroach is hemimetabolous, ये तो दोनों सही है, लेकिन कोई एक्सप्लेनेशन नहीं। जब कोई एक्सप्लेनेशन नहीं होगा तो आपका सही आंसर क्या होगा? आपका सही आंसर होगा बी। और उम्मीद करते हैं लगभग आप में से सभी लोगों का करेक्ट आंसर आ रहा है बी, और लगभग सभी लोगों का करेक्ट है B. B is the right answer. Next question पर चलते हैं, 31 आपकी स्क्रीन पर। DNA synthesis occurs in G1 and G2 periods of cell cycle. जी पढ़िएगा, थोड़ा बताइए। ये नॉलेज का, नॉलेज का भंडारा होता है, जिसके पास खूब नॉलेज होता है उसका ये कभी गलत नहीं होता। जिसके पास नॉलेज है उसने पढ़ते ही क्या किया, पढ़ते ही इसको हिट कर दिया, ये गलत है। DNA synthesis occurs in G1 and G2 period, दोनों में डीएनए की सिंथेसिस होती है, आप कहेंगे महागलत। During S phase cell produce substance essential for cell division, बिल्कुल सही है। एस फेज में क्या होता है, सेल प्रोड्यूस करती है सब्सटेंस जो इसेंशियल होते हैं सेल डिवीजन के लिए। इस तरह से असर्शन जो है इनकरेक्ट है, रीजन जो है करेक्ट है। इसका सही आंसर हो गया डी। अब जिनको ज्ञान था वो फट से पकड़ लिए, इसमें कोई रीजनिंग का क्वेश्चन तो है नहीं कि पढ़ करके दिमाग लगेगा, नहीं। Meiotic division occurs in reproductive cells, meiotic division reproductive cells में होता है, राइट। असर्शन में कह रहा है कि मियोटिक डिवीजन जो होता है वो रिप्रोडक्टिव सेल्स में होता है, एकदम सही है। साइनेप्सिस अकर्स ड्यूरिंग जाइगोटीन, ये भी सही है। साइनेप्सिस कब बनता है? जाइगोटीन में बनता है। इसका मतलब दोनों सही है, कोई एक्सप्लेनेशन की बात ही नहीं। दोनों सही है, कोई एक्सप्लेनेशन की बात ही नहीं है जी। दोनों सही है, कोई एक्सप्लेनेशन की बात ही नहीं है जी। अरे नेहा तिवारी जी उसको फिर से देखिए, हेमीमेटाबोलस भी होता है जी। नेक्स्ट क्वेश्चन 33 आपकी स्क्रीन पर। G2 phase is pre mitotic phase. G2 phase जो होता है वो प्री माइटोटिक फेज होता है, बिल्कुल सही है। G2 phase क्या होता है? G2 phase pre mitotic phase होता है, बिल्कुल सही है, नो डाउट। रीजन में क्या है? Chromosomes undergo condensation in G2 phase, महा गलत है। क्रोमोसोम का कंडेंसेशन एम फेज में होता है, बोले तो प्रोफेज में होता है। प्रोफेज 1 में इसका कंडेंसेशन होता है, इसका मतलब ये तो महागलत है। इसका सही आंसर हो जाएगा assertion is correct, reason is incorrect. तो ये पता होना चाहिए, जब ये क्वेश्चन आए तो आप क्वेश्चन के बारे में भी जानते रहेंगे। जब आप क्वेश्चन के बारे में जानते रहेंगे तो आपका बिल्कुल करेक्ट आंसर आएगा।
जी उम्मीद करते हैं यहां तक की बातें आप सभी लोगों की clear. Assertion is correct but reason is incorrect. Done to all. Next question, question number 34 आपकी स्क्रीन पर। ये देखिए एक अच्छा सा क्वेश्चन है, kinetochores are disc shaped structure. जी बिल्कुल सही है। काइनेटोकोर्स की कहानी सबको पता है, ये सेंट्रोमियर है, यहां पर क्रोमेटिड लगे होते हैं और ये इसके बाद ये डिस्क शेप स्ट्रक्चर जो बनता है दिस इज कॉल्ड काइनेटोकोर। उसके अकॉर्डिंग तो ये जो पहला वाला मामला है वो क्लियर है। Kinetochores are disc shaped structure present on centromere, जो सेंट्रोमियर पर प्रेजेंट होता है, बिल्कुल सही है। ASSERTION correct. Reason, kinetochore and centromere are in fact two names used for secondary constriction of chromosome. महा गलत है। सेकेंडरी कॉन्स्ट्रक्शन ऑफ क्रोमोसोम तो यहां बनते हैं, ये इनका क्या संबंध है यहां से? और इसमें तो खास करके कौन होता है, न्यूक्लियोलस होता है। इसमें कौन होता है, इसमें तो न्यूक्लियोलस होता है। यहां पर जो है आप बताएंगे न्यूक्लियर ऑर्गेनाइजर रीजन होता है। यहां पर तो न्यूक्लियोलस होता है, यहां पर न्यूक्लियस ऑर्गेनाइजर रीजन होता है। इसलिए आप बताएंगे एक सही है एक गलत है। ASSERTION is correct, reason is wrong. ASSERTION इसका करेक्ट है, इसका रीजन रॉन्ग है। कुछ लोग 34 का बी बता रहे थे, थोड़ा सा सुधर जाइए तो काफी अच्छा हो जाएगा जी। 35, cancer cells are virtually immortal. Cancer cells जो होती हैं वो वर्चुअली इमॉर्टल होती हैं until the body in which they reside dies. जब तक जिस शरीर में वो रहती हैं वो डाइज नहीं कर जाती। बिल्कुल सही है, करेक्ट है, नो डाउट। रीजन में लिख रहा है cancer is caused by damage to genes that regulates the cell division cycle. Cancer जो होता है ये भी सही है, दोनों एक दूसरे को एक्सप्लेन कर रहे हैं, दोनों एक्सप्लेन कर रहे हैं, सॉरी एक्सप्लेन कर रहे हैं। ए cancer cells are virtually immortal until the body in which they resides dies. Cancer is caused by damage of two genes that regulates the cell division cycle. क्यों? क्योंकि इस तरह से ये होता है। इसका ए आंसर करेक्ट।
उम्मीद करते हैं सभी लोगों का करेक्ट आंसर होगा। तो आप में से जो लोग अभी तक किसी कारणवश मॉक टेस्ट से नहीं जुड़ पाए हैं, वो सभी लोग मॉक टेस्ट से जुड़ने के लिए इस नंबर पे व्हाट्सएप कर लें और मॉक टेस्ट से जुड़ें, अपना प्रैक्टिस सेशन कंटिन्यू रखें। और सारे क्वेश्चन हैं, लेकिन ये क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कल, अगले दिन देखेंगे। असर्शन और रीजन के आज हमने पांच टॉपिक डिस्कस किए हैं, कल हम दस टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। मतलब दस टॉपिक डिस्कस करेंगे तो करीब पांच दहामा पचास, पचास क्वेश्चन कल हम लोग डिस्कस करेंगे और उसके बाद कल के बाद कोई क्लास नहीं होगी, आप लोग बेहतरीन तरीके से एग्जामिनेशन देंगे। तो आज के लिए इतना, मिलते हैं आपसे कल सुबह दस बज के पांच मिनट पर। Thank you to all of you, good night, शुभ रात्रि, जय हिंद।